आपका चाहने वाला मरने के बाद अलग बॉडी में फिर से आपके पास वापस आ जाए तो फिर क्या होगा? क्या आप उसे पहचान पाओगे? इसे एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट के साथ आज की मूवी एडिक्टेड 2002 की एक मिस्ट्री थ्रिलर मूवी आती है। एक कोरियन मूवी है तो चलिए इसे एक्सप्लेन करना स्टार्ट करते हैं। ये स्टोरी है दो ब्रदर्स और बड़े भाई की वाइफ की। मूवी स्टार्ट होती है और हमें बड़ा ब्रदर दिखाया जाता है, जिसका नाम होता है होजिन। ये एक आर्टिस्ट होता है, ये फर्नीचर के साथ आर्ट बना देता है। ये अपने आर्ट पर काम करता हुआ हमें दिखता है। इसके बाद ये बाहर निकलता है और अपने छोटे ब्रदर के पास जाता है, जिसका नाम होता है देजिन। देजिन स्पोर्ट्स कार ठीक कर रहा होता है। ये उसे कहता है कि मुझे लगा था कि आर्मी में जाकर आने के बाद तुम बदल जाओगे, पर अभी भी तुम खिलौनों के साथ ही खेल रहे हो। होजिन को अपना ब्रदर रेस कार्स चलाता है ये अच्छा नहीं लगता। उसे समझा रहा होता है कि बहुत ही डेंजरस है। देजिन उसे कहता है कि जो तुम करते हो, ये भी डेंजरस है, इसमें भी तुम हर्ट हो सकते हो। साल में कितने सारे कार एक्सीडेंट होते हैं, पर रेस का एक्सीडेंट बहुत ही कम ही होता है। देजिन सुनने वालों वैसे नहीं होता। नेक्स्ट सीन में हमें इंसू दिखाई जाती है। ये बड़े ब्रदर की वाइफ है। ये स्टेज शो के लिए साउंड वगैरह मैनेज करती है। होजिन जो होता है वो घर पर ही रहता है। वो घर में खाना वगैरह सबका ख्याल रख लेता है। उसकी वाइफ जॉब करती है और ये अपने आर्ट पर काम करता है। हम नेक्स्ट सीन में हम दिखता है कि इसका एक एग्जीबिशन होने वाला होता है। इसके एग्जीबिशन के लिए एक आदमी से वो बात कर रहा होता है। इंसू जो रात में स्टेशन पर होती है तो उसे लेने के लिए होजिन जाता है। वो स्टेशन से बाहर निकलते ही उसका जो फेवरेट सॉन्ग होता है, वो वो लगाता है। उसे समझ में नहीं आता कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। उसने ऑलरेडी एक म्यूज़िक सिस्टम वाले को पैसे दिए होते हैं जो वो म्यूज़िक बजा सके। होजिन ने अपने वाइफ के लिए एक गिफ्ट भी लाया हुआ होता है। उसे समझ में नहीं आता कि आज हो क्या रहा है। घर आने के बाद उसके लिए बहुत सारा खाना उसने पकाया होता है। इंसू सोचने लग जाती है कि आज ऐसा क्या स्पेशल है। आज तो उसका बर्थडे भी नहीं है और होजिन का भी बर्थडे नहीं है। होजिन फिर उसे कहता है कि आज हमारी एनिवर्सरी है। इसे बहुत ही गिल्टी महसूस होता है क्योंकि इसे याद नहीं होता। होजिन उसे एक नेकलेस देता है। इंसू कहती है कि मेरे फादर का गिफ्ट था, ये बहुत ही प्रेशियस था, ये खराब हो गया था तो इसलिए अब होजिन ने इसे रिपेयर कर कर उसे दे दिया है। इंसू कहती है कि मेरे फादर मेरा बहुत ही ख्याल रखते थे, उन्होंने मुझे जो भी चीज़ दी है वो बहुत ही प्रेशियस हो जाती थी, तुम्हें भी उन्होंने मेरे लिए ही भेजा है। इंसू कहती है कि मैंने तुम्हारे लिए कुछ भी गिफ्ट नहीं लाया। ये फिर डिसाइड करते हैं कि आज दोनों इंटीमेट होने वाले हैं। ये एक मोमेंट शेयर ही करने वाले होते हैं, तभी देजिन वहाँ आ जाता है। देजिन के साथ फिर ये सब बैठे हुए होते हैं। जब होजिन दो मिनट के लिए वहाँ से चला जाता है तो इंसू देजिन से पूछती है कि तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड होनी चाहिए? देजिन कहता है मैं जैसा भी हूँ खुश हूँ। इंसू कहती है कि तुम हमेशा अपनी कार से खेलते रहते हो, मुझे समझ में नहीं आता तुम्हारे माइंड में चलता क्या रहता है। बहुत रात हो जाती है तो इंसू सोने के लिए चली जाती है।
होजिन देजिन को कहता है कि तुम्हारे आज कान बंद रखना। देजिन भी इस पर हंसता है। रात में इंसू और होजिन दोनों बेड पे होते हैं। वो इंटीमेट होने वाले होते हैं, पर होजिन को बहुत ही हिकअप्स आ रहे होते हैं। ये फिर अपना प्लान कैंसिल कर देते हैं। होजिन का एग्जीबिशन होने वाला होता है। होजिन एक बहुत ही बड़ा आर्टिस्ट होता है। रिपोर्टर से क्या बोलेगा, वो इसकी प्रैक्टिस कर रहा होता है। देजिन उसे हेल्प करता है। देजिन उसे कहता है कि आर्टिस्ट की तरह बोलो, जैसे पॉज लेकर लेकर बोलो। होजिन जब एक कर देता है तो देजिन कहता है कि तुमसे नहीं हो पाएगा। ये दोनों फिर यही हंस देते हैं। ये दोनों ब्रदर्स एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। होजिन देजिन को अपनी कार तक छोड़ने के लिए आता है। देजिन के कार में उसने एक फ़िश लगाया होता है। उससे कहता है कि ये जो फ़िश है गुड लक के लिए है। ये तुम्हें किसी भी चीज़ से बचा कर रखेगा। जब देजिन घर से चला जाता है तो इंसू और होजिन दोनों घर पर अकेले होते हैं। ये दोनों फिर टेबल पर ही इंटीमेट हो जाते हैं। टेबल अनस्टेबल होता है तो टेबल के नीचे वो कॉइन लगाता है। अब नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि देजिन अपने कार चलाने की प्रैक्टिस कर रहा है। वो इतने फास्ट कार चलाता है तो कार का इंजन भी गर्म हो जाता है। उसे अपना वर्क बहुत ही पसंद आता है। इंसू जब अपने काम पर पहुँचती है तो उसे होजिन ने लेटर भेजा हुआ होता है। ये एक दूसरे को हमेशा लेटर भेजते हैं। तीन साल इनके शादी को हो चुके हैं, फिर वे एक दूसरे को लेटर भेजते हैं। ये देखकर इसकी कलीग उससे पूछती है कि ऐसा कैसे है। सब लोगों को इनका लव बहुत ही अजीब लगता है। रात में भी इंसू होजिन के लिए लेटर लिखते लिखते ही सो जाती है। होजिन भी जब इसका लेटर पढ़ता है तो उसे बहुत ही अच्छा लगता है। होजिन जो होता है, इसे गार्डनिंग का भी शौक होता है। वो अपने फ्लावर्स को पानी दे रहा होता है, तभी वह इंसू आती है, उसका जो नेकलेस होता है वो फिर से टूट गया होता है। होजिन को बोल रही होती है कि प्लीज़ इस नेकलेस को फिर से सुधार दो। यहाँ देजिन की एक फ्रेंड आती है। ये जो देजिन की फ्रेंड होती है, ये उसे बहुत ही पसंद करती है। देजिन की फ्रेंड जब ये नेकलेस देखती है तो कहती है कि बहुत ही प्रीटी है। इंसू कहती है कि मेरे फादर ने बनवाया था, वर्ल्ड में इसकी तरह और कोई भी नहीं है। इस सीन को आप याद रखना, लास्ट में इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट दिन आता है और ये दिन देजिन की जो रेस होने वाली होती है उसका होता है। या होजिन अपना जो सब काम होता है एग्जीबिशन के लिए, उसे जो सब आर्ट कंप्लीट करना होता है ये सब वो कंप्लीट कर लेता है। वो आज देजिन की रेस देखने के लिए जाने वाला होता है। देजिन की फ्रेंड उसे कहती है कि तुम्हारा ब्रदर तुम्हें अपोज करता है, तुम रेस करते हो तो उसे अच्छा नहीं लगता, तो क्यों तुम रेस करते हो? देजिन कहता है कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, ये मेरा पैशन है, मैं इसके बिना जी नहीं सकता। तेजिन की रेस स्टार्ट हो जाती है और होजिन उस रेस के लिए लेट हो जाता है। वो टैक्सी ड्राइवर के पास जाता है और उसे कहता है कि बहुत ही लेट हो चुका हूँ, उसे जल्द से जल्द वहाँ छोड़ने के लिए उसे बोलता है। ये टैक्सी ड्राइवर बहुत ही फास्ट गाड़ी चला रहा होता है। होजिन डर रहा होता है तो टैक्सी ड्राइवर कहता है कि दस साल से मैं टैक्सी चला रहा हूँ, कभी भी मेरा कोई भी एक्सीडेंट नहीं हुआ है। देजिन की रेस स्टार्ट होती है और जब वो रेस में होता है तब उसे टायर ज़रा ख़राब लगता है। ये वो चेंज करता है पर इसी वजह से उसका टाइम जो होता है वो थोड़ा सा ख़राब हो जाता है। वो बहुत ही तेज़ गाड़ी चला रहा होता है। रेस ट्रैक्स पर एक एक्सीडेंट हो जाता है। उसे उसकी टीम मैसेज देती है कि वहाँ से वो सही से चलाए, पर उसे ये सुनाई नहीं देता। उसके आगे एक गाड़ी आ जाती है और इसका एक्सीडेंट हो जाता है। होजिन भी टैक्सी से जब आ रहा था तो टैक्सी बहुत ही फास्ट चल रही थी।
रास्ते पर इस टैक्सी का भी एक्सीडेंट हो जाता है। इन दोनों ब्रदर्स का एक ही टाइम पर एक्सीडेंट हो जाता है। इसके बाद हमें देजिन दिखाया जाता है। ये हॉस्पिटल बेड पर होता है और ये अनकॉन्शियस होता है। तो डॉक्टर्स बात करते हुए हमें देखते हैं। ये कह रहे होते हैं कितना अजीब वर्ल्ड है। दोनों ब्रदर्स का एक ही साथ एक्सीडेंट हो चुका था। जो रेस कार चलाता था वो बच गया है और दूसरा ब्रदर जो आर्टिस्ट था वो कोमा में चला गया है। अब थोड़े दिन गुजर जाते हैं और देजिन अब कॉन्शियस हो चुका है। ये हॉस्पिटल के बाहर आता है और आईने में देखता है। ये ज़रा डिस्टर्ब होता है। अब ये कॉन्शियस में आ चुका है तो डॉक्टर्स बहुत सारी टेस्ट वगैरह इसकी करवाते हैं। इंसू फिर इसे घर लेकर आती है। ये कहती है कि तुम बच गए, ये भी एक मेहरबानी ही है। अब नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि देजिन होजिन की जो गार्डन थी उसके पास आ चुका है। जो फ्लावर्स थे वो मुरझा चुके हैं, इसे वो देख रहा है। इंसू वो शौक में ऐसा उसे लगता है उसके रूम में उसे छोड़ कर देती है। देजिन दिन रात वहाँ सोता रहता है। नेक्स्ट दिन सुबह जब आती है तो होजिन के गार्डन में पानी लगा रहा होता है। नेक्स्ट दिन जब आता है तो होजिन के ब्रश से देजिन ने ब्रश किया होता है। होजिन हमेशा ब्रश कर कर इंसू के लिए वो ब्रश रख देता था। इंसू को ये देखकर बहुत ही अजीब लगता है। इसके बाद हम देखते हैं कि होजिन का जो आर्ट था वो अब देजिन कर रहा है। उस पर वो वर्क करना स्टार्ट कर देता है। देजिन की जो अच्छी फ्रेंड थी वो अब उसे मिलने के लिए आई हुई है। उसे कहती है कि तुम हॉस्पिटल में थे और मेरी बहुत ही हालत ख़राब हो चुकी थी। जब तुम्हारी कार तहस नहस हो गई थी तो उसे स्क्रैप करने के लिए मैं गई थी। वो स्क्रैप होता हुआ देखकर बहुत ही मुझे अच्छा लगा। देजिन अपनी कार से प्यार करता है तो उस कार से वो जेलस होती है। इसी वजह से उसे उस कार को स्क्रैप होता देखकर बहुत ही खुशी हुई होती है। देजिन सिगरेट पीता था, पर एक्सीडेंट हो जाने के बाद अब वो सिगरेट नहीं पी रहा। उसकी फ्रेंड उसे कहती है कि तुम तो बहुत ही हेवी स्मोकर थे। रात में हम देखते हैं कि देजिन की फ्रेंड उसके घर पर ही होती है। वहाँ जब इंसू आती है तो देखती है कि देजिन अब कुक कर रहा है। देजिन कभी भी कुक नहीं करता था। होजिन जिस तरह से अच्छी सब्जियाँ वगैरह काटता था उसी तरह से सब्जियाँ काट रहा है। इंसू के जो फेवरेट फ्लावर्स होते हैं वो भी उसने लाए हुए होते हैं। रात में हमें दिखता है कि देजिन उसके वर्क स्पेस में है और रो रहा है। अब इंसू को लगता है कि देजिन देजिन है ही नहीं, होजिन की सोल उसमें चली गई है। अब इंसू को लगता है कि उसका हस्बैंड जो कोमा में है वो वहाँ नहीं है, देजिन में वो घुस चुका है। अब ये सब हो क्या रहा है, इसका सेंस बनाने के लिए देजिन को डॉक्टर के पास लेकर आती है। डॉक्टर्स देजिन के सब सिम्टम्स वगैरह पूछते हैं। इंसू को बताते हैं कि इंसू को ये बताते हैं कि उसे अपने ब्रदर जाने के बाद सदमा लग चुका है, वो डिप्रेशन में है और इसी वजह से यह सब हो सकता है। डॉक्टर से बोलता है कि देजिन का जो सबकॉन्शियस है इसे लगता है कि वो होजिन ही है। डॉक्टर इंसू को सलाह देता है अगर सही तरीके से तुम्हें इन्फॉर्मेशन निकालनी है तो तुम देजिन को हिप्नोटाइज करो, उसके सबकॉन्शियस में क्या है ये तुम्हें पता चलेगा। रात में जब भी घर आते हैं तो देजिन फर्नीचर पे काम करने लग जाता है। वो करते करते ही उसे चोट आ जाती है। यहाँ पर देजिन की फ्रेंड भी होती है, वो उससे कहती है कि अपने आप को तुम संभालो, तुम होजिन नहीं हो, तुम देजिन ही हो, ये तुम समझ लो। ये मानने के लिए तैयार नहीं होता। इंसू से सबको समझाती है कि ये साइकोलॉजिकल है। देजिन की फ्रेंड बोलती है कि इससे मुझे बहुत ही तकलीफ हो रही है। रात में इंसू देजिन के पास आती है। होजिन को उसने जो नेकलेस दिया था ये देजिन उसे वापस करता है। उसने वो फिक्स कर कर उसके लिए लाया हुआ होता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि हिप्नोटाइज करने के लिए इंसू ने देजिन को लाया हुआ है। इनका जब सेशन चल रहा होता है तो देजिन को एक्सीडेंट किस तरह से हुआ था ये पूछा जाता है। ये पूछने पर भी होजिन का जिस तरह से एक्सीडेंट हुआ था उसी तरह से डिस्क्राइब करता है। अब इंसू भी डाउट करने लग जाती है। जब देजिन आर्ट बना रहा होता है तो उसे वो देख रही होती है। वो अब सोच रही होती है कि क्या ये सचमुच में पॉसिबल है। रात में जब ये सोई हुई होती है तो देजिन वहाँ आता है, उसका डोर खटखटाता है। उसे कहता है कि डोर ओपन करो, मैं कुछ करने नहीं वाला। देजिन कहता है मैं बहुत ही सॉरी हूँ, पर मैं मेरे ब्रदर के रूम में नहीं रह सकता। वो होजिन है, इस तरह से वो बात कर रहा होता है। मैं अगर वहाँ सोया तो मैं कभी भी नहीं जागूंगा, ऐसा मुझे लगता है। ये फिर इंसू के रूम में ही सो जाता है। इंसू वहाँ से जा रही होती है तो उसे कहती है कि प्लीज़ यही सो जाओ, मैं बहुत ही डरा हुआ हूँ। उसे कहती है कि देजिन के साथ रहना ये मेरे लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट है। मैं हमेशा उसमें होजिन ही ढूंढती रहती हूँ और कभी कभी मुझे वो दिख भी जाता है। मैं बहुत ही कंफ्यूज हूँ। देजिन की फ्रेंड कहती है कि तुम उसे मुझ पर छोड़ दो, मैं ज़रा उसके साथ टाइम स्पेंड करती हूँ, इसके बाद वो फिर से पहले जैसा हो जाएगा। ये फिर देजिन के पास आती है, उसे कहती है कि तुम मेरे साथ मेरे फादर के फार्म में काम कर सकते हो। तुमने मुझे कहा था कि तुम जब वॉर में थे तुम्हें बहुत ही अच्छा लगता था, अगर तुम फार्म में काम करोगे तुम्हें फिर से अच्छा लगेगा। देजिन कहता है कि मैं क्यों कहीं जाऊंगा, ये तो मेरा ही घर है। देजिन की फ्रेंड कहती है कि इंसू ऐसा चाहती है कि तुम चले जाओ, कि तुम इंसू के लिए ये सब करो। होजिन को कोमा में रहकर एक साल हो चुका है, ये उसके लिए बहुत ही डिफिकल्ट है। देजिन को अब तक मालूम ही नहीं होता कि होजिन कोमा में है, उसे लगता है कि वो मर ही चुका है। ये फिर उसे देखने के लिए जाता है। इसके बाद रात में हमें दिखता है कि देजिन घर पर है। वो जब अपनी शक्ल कांच में देख रहा था तो डिस्टर्ब हो गया, कांच को उसने तोड़ दिया है। इंसू उसके पास आती है, उसे कहती है कि गौर से इस चेहरे को देखो, तुम होजिन नहीं हो सकते। देजिन कहता है कि अगर तुम्हें लगता है कि तुम मेरे बिना सही से रह सकती हो तो मैं यहाँ से चला जाऊंगा, मैं देजिन की तरह ही जीऊंगा। ये फिर अपने फ्रेंड के साथ उसके फार्म में आता हुआ हमें दिखता है। इंसू होजिन जो कोमा में है उसे मिलने के लिए आती है। वो उससे कहती है कि तुम तो कभी भी लेजी नहीं थे, इतने वक्त तक तुम अब क्यों सो रहे हो? मैं इस साल में बहुत ही बदल चुकी हूँ, मैं लोगों से बहुत ही ज़्यादा एंग्री हो जाती हूँ, मैं हंसती भी नहीं हूँ। तुम अगर मुझे देखोगे तो तुम सरप्राइज हो जाओगे। तुम्हारी आवाज़ भी अब मुझे याद नहीं आ रही। मैं बहुत ही ट्राई करती हूँ रिमेंबर करना, पर मैं कभी रिमेंबर नहीं कर पाती। जब देजिन फार्म पर काम कर रहा होता है तो देजिन की फ्रेंड उसे अनाव करती रहती है, उसके साथ बैठकर बात कर रही होती है। तो देजिन उसे कहता है कि अगर तुम्हें लगता है कि मैं सही से यहाँ काम कर पाऊँ तो प्लीज़ मुझसे बात मत करो। उसकी फ्रेंड उसे बोलती है कि तुम अगर मुझसे प्यार करो या ना करो, पर हमेशा मैं तुमसे प्यार करती रहूँगी, मैं हमेशा तुम्हारे लिए वेट करती रहूँगी। अब नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि इंसू जब स्टेशन से आ रही थी तब जिस तरह से होजिन उसे लेने के लिए आया था उसी तरह से देजिन भी उसे लेने के लिए आता है। देजिन कहता है कि मैं सॉरी हूँ, पर मुझे वापस आना ही था।
मैं तुम्हारे बिना रह नहीं सकता था। इंसु इसके बाद कहती है कि एस्किमोस जो लोग होते हैं उनमें से कोई अगर मर जाता है तो पाँच दिन उसके बारे में बात करते हैं। इसके बाद उस आदमी के बारे में कभी भी बात नहीं करते। ये वो बैड लक समझते हैं। हमें भी होजिन के बारे में ऐसा ही करना चाहिए। वो फिर होजिन की यादें बोलना स्टार्ट कर देती है। वो कहती है कि एक साल बहुत ही बारिश पड़ी थी। होजिन के घर पर हम जब गए थे तो उसमें बहुत सारा पानी भर चुका था। हम दोनों ने मिलकर वो सब पानी निकाला था। जब तुम आर्मी में चले गए थे, जब तुम घर से दूर चले गए थे, तुम्हारे ट्यूशन फीस के लिए होजिन एक फैक्ट्री में काम करता था। मैं एक दिन उसे देखने के लिए गई थी और उसे देखकर मुझे बहुत ही दुख हुआ था। अब देजिन कहता है कि मुझे याद है जब तुम मुझे देखने के लिए आई थी, तुमने पीली ड्रेस पहनी थी। जब तुम वहाँ से जा रही थी तब मैंने तुम्हें वहाँ देखा था। मैंने तुम्हें रोका नहीं क्योंकि तुम्हें अगर मैंने पहचान लिया होता तो तुम बहुत ही अपसेट हो जाती। क्राइसिस के वक्त तुमने मुझे हेल्प किया था, मैं तुम्हें कैसे छोड़कर चला जा सकता था। हम दोनों जो है ये एक ही पर्सन है, क्या तुम इसे देख नहीं पा रही हो? मुझे उस एक्सीडेंट में मर जाना चाहिए था और कभी वापस नहीं आना चाहिए था, पर मैं कर नहीं पाया। मुझे तुम्हारे लिए वापस तो आना ही था। मैं जितना तुमसे प्यार करता हूँ उतना कोई भी तुमसे प्यार नहीं कर सकता। इसी वजह से मैं वापस आ चुका हूँ। टेबल के नीचे इन दोनों ने कॉइन रखे थे, ये वो निकालता है और उसे देता है। ये कहता है कि ये जो कॉइन है ये हम दोनों ने आज तक एक दूसरे से कितना प्यार किया है, इसका ये सिंबल है। ये दोनों फिर एक दूसरे को हक कर लेते हैं। रात में एक दूसरे के साथ इंटीमेट हो चुके हैं हमें दिखता है। इंसू अब इसे एक्सेप्ट कर लेती है। ये पार्क में जाते हैं, शॉपिंग करते हैं, एक नॉर्मल सी लाइफस्टाइल जीते हैं। तेजिन अपने आर्ट पर काम करता है और उसका भी एग्जीबिशन अब होने वाला होता है। नेक्स्ट सीन में हमें इंसू देजिन की फ्रेंड से बात कर रही है दिखता है। उसे समझा रही होती है कि देजिन ही होजिन है। देजिन की फ्रेंड कहती है कि वो वैसे भी जैसे पहले था वो वैसा नहीं रहा है। अब देजिन जहाँ है वहाँ मैं नहीं रह सकती। और वो कंट्री छोड़कर बाहर स्टडी करने के लिए जाने वाली होती है। लास्ट बार देजिन से मिलने के लिए वो आती है। देजिन उससे पूछता है कि क्यों तुम बाहर जा रहे हो, क्या मेरी वजह से जा रही हो? उसे पूछता है कि कब तुम वापस आओगी। ये कहती है कि मेरा वेट करने के लिए देजिन यहाँ नहीं है, तो मैं क्यों वापस आऊँगी? वो बोलती है कि क्या मैं तुम्हें देजिन समझ कर कुछ बोल सकती हूँ? वो फिर उसे रॉटन बास्टर्ड कहती है। उसके बाद उसे विश करती है कि उसकी लाइफ बहुत ही अच्छी जाए। उससे वो एक हक मांगती है। वो बोलती है कि तुम कैसे भी मुझे हक दे सकते हो, देजिन या होजिन मुझे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। देजिन फिर उसे एक वार्म हक देता है। ये कहती कि तुम देजिन नहीं हो, देजिन कभी भी इस तरह से मुझे हक नहीं करता था। इसके बाद देजिन को एक कॉल आ जाता है। इसका एग्जीबिशन होने वाला है तो इसी का एक कॉल होता है। अब नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि इंसू को डॉक्टर ने बुलवाया है। डॉक्टर उसे कहते हैं कि तुम्हारा जो हस्बैंड है ये नॉन रिस्पॉन्सिव है, वो ब्रेन डेड हो चुका है, वो अंदर से मर रहा है, तो इसी वजह से उसका लाइफ सपोर्ट उन्हें निकाल लेना चाहिए, ये उसे वो सजेस्ट करते हैं।
इंसू और देजिन फिर डिसाइड करते हैं कि होजिन का लाइफ सपोर्ट उन्हें निकाल देना चाहिए। अब थोड़ा टाइम गुजर चुका है, हमें दिखता है कि इंसू देजिन के बच्चे से प्रेग्नेंट है। देजिन का एक आर्ट एग्जीबिशन चल रहा होता है। ये दोनों अब बहुत ही एक दूसरे के साथ खुश है। इंसू जब घर पर होती है तो उसे एक पार्सल आता है। ये पार्सल जो होता है देजिन के लिए होता है, पर ये पार्सल वो ओपन कर लेती है। इस पार्सल में उसके पास जो नेकलेस है, इसी तरीके से एक नेकलेस होता है। ये जो पार्सल है, ये देजिन के फ्रेंड ने भेजा है। इसमें एक लेटर होता है, इसमें लिखा होता है कि तुम्हें ओरिजिनल कभी ना कभी तो चाहिए होगा, इसीलिए मैं रिटर्न कर रही हूँ। मैं कभी भी तुम्हारा जो है सिक लव है, ये समझ नहीं पाऊंगी। मैं होप करती हूँ कि कभी ना कभी मैं तुम्हें भूल जाऊंगी। अब देजिन के फ्रेंड को होजिन के पास जो नेकलेस था वो कैसे मिला है, ये हमें दिखता है। जब इंसू ने होजिन को नेकलेस दिया था तो ये नेकलेस उसने एक बॉटल में छिपा कर दिया था। जब देजिन की फ्रेंड लास्ट बार उसे मिलने के लिए आई तो नेकलेस उसे मिल गया था। देजिन को इस नेकलेस के बारे में पता ही नहीं था। यही नेकलेस उसने लौटाया है। वो देजिन को इनडायरेक्टली कह रही होती कि उसे पता है कि वो होजिन नहीं है, वो सब प्रिटेंड कर रहा है और जो इंसू को लव करता है उसे समझ में नहीं आ रहा। अब इंसू डिस्टर्ब हो जाती है। वो देजिन की सब चीज़ें देखने लग जाती है। यहाँ देजिन के रूम में उसे एक सीक्रेट वॉल्ट मिल जाता है। ये वो चेक करती है तो उसके बहुत सारे फोटोज वहाँ होती है। इंसू के फादर ने उसका नेकलेस जिस प्लांट से बनवाया था उसने वो बहुत सारे लाकर रखे हुए होते हैं। इसके पास वो है तो वह कभी भी ये नेकलेस बनवा सकता है। ये बहुत ही रेयर होता है, पर फिर भी इसने वो इकट्ठा कर कर रखे होते हैं। अब हमें देजिन की कहानी समझ में आती है। देजिन एक दिन जब पार्क में था और फोटो ले रहा था तभी उसे इंसू दिखी थी। इंसू अपने बाइसिकल से जा रही थी। देजिन ने जो सब डायरी में लिखा है वो इंसू पढ़ रही होती है। उसमें लिखा होता है कि जिस दिन मैंने इंसू को देखा तब ये मैजिकल था, वो सनशाइन की तरह मेरी ज़िंदगी में आई थी। मैंने जब उसे देखा तो मेरे अंदर जो सब सैडनेस था वो एक ही पल में पूरा मिट गया। मैं इसे किस तरह से एक्सप्लेन कर सकता हूँ ये मुझे समझ में नहीं आ रहा। इसी रात देजिन जब होजिन के साथ था तो होजिन अपनी गर्लफ्रेंड को उसे मिलवाने वाला था। जब होजिन ने इंसू को इंट्रोड्यूस कराया तो देजिन का दिल टूट चुका था। वो कहता है कि मुझे लगा कि पूरे वर्ल्ड ने मुझे अबेंडन कर दिया है। जब होजिन का वेडिंग डे था तो देजिन ने कहा था कि मेरे ब्रदर की आज शादी है, उसके लिए मैं बहुत ही हैप्पी हूँ। इस वर्ल्ड में सबसे फॉर्चुनेट आदमी वो आज से बन जाएगा। मैं भी खुश हूँ क्योंकि मैं इंसू को हमेशा मेरी पूरी लाइफ तक देख सकता हूँ। होजिन मुझे सब कुछ बताता है, उसे लव लेटर्स लिखना नहीं आता तो उसके लव लेटर्स मैं ही लिखता हूँ। ये एक्सप्लेन करता है कि उसे क्यों इंसू के बारे में सब कुछ पता था। होजिन देजिन को सब कुछ बताता था, इसी वजह से देजिन को सब कुछ पता था। देजिन ने लिखा होता है कि मैं लकी हूँ, मैं उन दोनों के साथ ही रहता हूँ, पर अभी तक मैं पागल नहीं हुआ हूँ। जब इंसू ये सब पढ़ती है तो बहुत ही डिस्टर्ब हो जाती है। वही वो रोने लग जाती है। वो बाहर आती है और सोचने लग जाती है। मूवी के फर्स्ट में हमने देखा था कि इंसू ने देजिन से पूछा था।
देजिन कहता है कि कभी कभी मुझे लगता है कि सब कुछ चीज़ें मुझे फेंक देनी चाहिए, फिर मेरा जो वर्क है इसमें घुल मिल जाता हूँ, पूरे लाइफ तक ऐसा ही चलता रहेगा ऐसा मुझे लगता है। इंसू अकेली बैठी हुई होती है और वो सब कुछ सोच रही होती है। वो देजिन की आर्ट गैलरी में फिर आ जाती है। देजिन उसने जो सब आर्ट किए होते हैं ये सब उसे दिखाता है। देजिन उनकी अब जो फ्यूचर लाइफ है इसके लिए बहुत ही पॉजिटिव होता है। देजिन ने उसकी बेबी के लिए भी आर्ट बनवाया हुआ होता है। देजिन अपने ब्रदर की अस्थियाँ बहा देता है। वो अपने ब्रदर से बात कर रहा होता है। ये कहता है तुमने अपने आप को सेक्रीफाइस कर दिया, यानी कि मैं जी सकूं। क्या तुम्हें पता है कि इंसू से मैंने पहले प्यार किया था? मैंने उससे इतना प्यार किया था कि मैं तुम दोनों की लाइफ से चला जाना चाहता था। इंसू को कभी ये मालूम नहीं था। वो हमेशा तुम्हारे बारे में सोचती रहती थी। मेरे ब्रदर, तुम अब इस वर्ल्ड में नहीं हो, पर मरा हुआ असल में मैं ही हूँ। मुझे अब तुम्हारे जैसे रहना पड़ता है। मैं अब तुम बन चुका हूँ। मैं जो सब चीज़ें करता था वो मैं कर नहीं पाऊंगा। मैं हमेशा के लिए अब तुम बन जाऊंगा और इंसू मुझे ही प्यार करेगी। इंसू मेरे पास तो होगी, पर वो हमेशा तुम्हारी याद करती रहेगी। वो अपने ब्रदर को कहता है कि कभी भी मुझे माफ़ ना करना। ये कहकर रोने लग जाता है। यही मूवी एंड हो जाती है। आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैं बहुत सारी ऐसी मूवीज़ लेकर आता रहता हूँ, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन भी दबाना मत भूलिए, यानी कि आपको सब मूवीज़ मिलते रहे। हम फिर से मिलेंगे एक नई मूवी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आप का ख्याल रखिए।